औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद वैस, मेरे चैनल का नाम है Sky Immigration Consultants. इस वक्त आप मेरी वीडियो देख रहे हैं मेरे YouTube channel Sky Immigration Consultants और मेरे Facebook page Sky Immigration Consultants पे। How to apply Schengen work permit, Schengen का Work permit कैसे अप्लाई करें, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, कितना खर्चा आएगा, क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होगी, वीज़ा चांसेस कितने होंगे। मैं कोशिश करूँगा आपको सब कुछ इस वीडियो में बताने की। वीडियो अगर आप चीज़ें समझना चाह रहे हैं तो आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा, इसमें काफ़ी चीज़ें मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा जो मुझे पता है। और मैं ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि हमें जो लोग और काफ़ी मैसेजेस आ रहे हैं प्रीवियस कुछ दिनों से, फ़लाँ का वीज़ा अवेलेबल है, फ़लाँ का वीज़ा अवेलेबल है, फ़लाँ की अपॉइंटमेंट अवेलेबल है, कितना खर्चा है। We are not agents, हम लोग एजेंट्स नहीं हैं, हमारे पास कोई वीज़े प्रोवाइड नहीं कर सकते, ना ही तो हम लोग कोई डन बेस पे काम करते हैं। हम लोग जस्ट फाइल बनाते हैं, वीज़ा होना या ना होना वो आपकी लक होती है, आपके डॉक्यूमेंट्स पे होता है। लेकिन हम इस बात की गारंटी ज़रूर देते हैं कि हम लोग फाइल ऐसी बनाते हैं, अगर आप किसी को चेक कराएंगे या किसी से रिव्यू लेंगे तो वो आपको इंशाअल्लाह ताला अच्छा हमारे बारे में बताएगा। अब आता हूँ मैं अपने पॉइंट पे, शेंजन का Work permit कैसे अप्लाई करें। लेकिन इससे पहले मैं जो ज़रूरी बात, इसमें आपको शायद आपको सारी बातों के जवाब मिल जाएंगे। मैं प्रीवियस कुछ दिनों से देख रहा हूँ फेसबुक पे, क्योंकि मैं भी फेसबुक यूज़ करता हूँ, मैं भी यूट्यूब यूज़ करता हूँ, मैं भी ट्विटर भी यूज़ करता हूँ, स्नैपचैट भी यूज़ करता हूँ, इंस्टा भी यूज़ करता हूँ, मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया पे सोशल लाइफ में करता हूँ। तो मैं काफ़ी चीज़ें पढ़ रहा हूँ जी, फ़लाँ का वीज़ा, फ़लाँ का डन बेस पे वीज़ा, फ़लाँ का file preparation, no done base visa, फ़लाँ का वीज़ा अप्लाई करवाएं, फ़लाँ। आपको पता है कि कुछ अर्सा पहले यूक्रेन और रशिया यानी रूस की, बेलारूस की जंग हुई थी, जिसमें काफ़ी ज़्यादा माली और जानी नुकसानात हुआ था। तो हुआ क्या, हुआ ये जो यूक्रेन आता है यूरोप में, तो वो उसकी जो सारे जो लोग थे, सिटीज़न थे, वो हिजरत कर गए, माइग्रेट कर गए शेंजन स्टेट्स में। अब जो शेंजन स्टेट में उन्होंने ट्रैवल किया तो वहाँ पर उन्होंने ज़ाहिर सी बात है वहाँ पर उन्होंने काम भी करना होगा। अब ये तो नहीं कि बंदा फ्री बैठा रहेगा, यानी आप उसको पैसे भिजवाएंगे या फिर यूक्रेन से उनकी जो प्रॉपर्टी है ये उसे किराया आएगा, ऐसा नहीं है। जो लोग यूक्रेन में रहने वाले थे वो ट्रैवल कर गए शेंजन में। शेंजन की एक स्टेट नहीं है, छब्बीस स्टेट्स आती हैं, यानी एक वीज़ा छब्बीस countries, one one visa twenty six countries में बेल्जियम भी है, फ्रांस भी है, इटली भी है, लिथुआनिया भी है, लेटविया भी है, ग्रीस भी है, एस्टोनिया भी है, डेनमार्क भी है, आइसलैंड भी है, स्विट्ज़रलैंड भी है, जर्मनी भी है, फ्रांस भी है, स्पेन भी है, नीदरलैंड भी है, एक्स वाई जी बहुत ट्वेंटी सिक्स स्टेट्स से मैं नाम ना ले सकूँ, मुझे इतने सारे नाम शायद याद भी ना हो। बहरहाल अब वो वहाँ पर सारे कर गए। अब जो वहाँ पर किया, उन्होंने जॉब सर्च की, जॉब सीकर उनका वीज़ा था ही नहीं उनके पास, तो वीज़ा ही क्यों उनको यूएन ने कहा था आप आ जाएं इधर। अब वहाँ पर उन्होंने जॉब स्टार्ट कर दी। अब हुआ क्या, जहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ थी शेंजन स्टेट में, वो सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म हो गई, बंद हो गई। बंद तो नहीं हुई लेकिन कम हो गई। अब जो वहाँ पर उनको जो थे, वहाँ पर जो आए थे वो बेचारे मजबूर थे, उनको कम सैलरीज में बंदे मिलना शुरू हो गए। तो हुआ क्या, हुआ ये कि जो शेंजन स्टेट्स के लोग पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश से, अफ़गानिस्तान से या फिर दूसरे जो कंट्रीज़ से, एशियन स्टेट से या दूसरे कंट्रीज़ अफ्रीकन स्टेट से बंदे बुला रहे थे, तो उन्होंने बुलाना बंद कर दिया। क्यों बुलाना बंद कर दिया? क्योंकि उनको वहाँ मौजूद ही बंदा मिल गया, तो वो आपको क्यों बुलाएंगे। यानी बात कहने का मकसद ये कि इस वक्त शेंजन स्टेट का किसी किस्म का Work permit का काम नहीं हो रहा। एक बात। दूसरी बात यह कि जो मैं अक्सर देखता हूँ कि हमारे ऑफिस में भी क्लाइंट्स आते हैं डॉक्यूमेंट्स लेके, या फिर हमें whatsapp करते हैं सर ये रिव्यू करते हैं फेक है या ओरिजिनल है। पहली बात तो ये है कि मैं इस बारे में कोई इतना मजबूत नहीं हूँ, तो मुझे आइडिया है कि फेक है या ओरिजिनल, लेकिन मैं थोड़ा बहुत जज कर सकता हूँ क्योंकि तो मुझे अरसा हो गया, सात आठ साल काम करते हुए हो गया, मैं थोड़ा जज कर सकता हूँ कि ये इसमें एडिटेबल है या फेक है ओरिजिनल है। लेकिन शॉर्ट सी बात यह है कि वहाँ से Work permit निकलवाना या मिलना बहुत मुश्किल है। ये बात आप भूल जाएं, अगर आपका कोई भी फैमिली रिलेटिव है, कोई भी रिश्तेदार है, तो आपको इतना ईजीली Work permit नहीं भिजवा सकता, उसको टैक्स देना पड़ता है, वो कंपनी से होता है। लेकिन ये सारी बातें एक तरफ, लेकिन जो भी वहाँ पर हालात चल रहे हैं वहाँ पर आपको Work permit मिलना बहुत मुश्किल है। जब अभी प्रेजेंस की बात कर रहा हूँ, कोविड नाइन्टीन की बात कर रहा हूँ, बाद में क्या होगा मुझे नहीं पता, मैं आपसे अभी की बात कर रहा हूँ। तो वीडियो का मकसद यही था कि आप तक मैं बता सकूं कि इस वक्त कोई Work permit काम नहीं हो रहा शेंजन स्टेट्स पे। मैंने जैसे पहले बताया था, मैं बात ऐड ये भी ऐड कर दूं कि मैंने एक वीडियो बनाई थी रोमानिया से रिलेटेड कि रोमानिया के साथ काम नहीं हो रहा, तो मुझे कोई साहब हैं, मैं नाम मेंशन नहीं करूँगा, उन्होंने मुझे कमेंट किया कि मैं ये गलत बात कह रहा हूँ, काम हो रहा है। शायद वो कोई एजेंट थे या कोई कंसल्टेंट है जो वो काम करते हैं, उनको लगा कि शायद ये बात अगर उनके क्लाइंट सुनेंगे तो वो थोड़ा सा डगमगाएंगे। लेकिन मेरा काम है एक्चुअल बात फॉरवर्ड करना, बताना, आगे आप लोग अपना अच्छा और बुरा खुद सोच सकते हैं। वीडियो का मकसद ये था कि आपको बता दूं शेंजन Work permit से रिलेटेड, बाकी अपना आप जो बेहतर समझें। लेकिन मैं आपको बात बता दूं कि इस वक्त Sky Immigration किसी Work permit पे काम नहीं कर रहा, शेंजन स्टेट पे हम लोग काम करें यूके चैरिटी Work permit पे। और हम लोग दूसरी बात जो बहुत ज़रूरी बात, हम लोग किसी किस्म के डन बेस पे काम नहीं करते। इस वक्त आपकी स्क्रीन में विजिटिंग कार्ड चल रहा होगा, उस पर टेलीफोन नंबर मेंशन है, हमसे रब्ता कर सकते हैं। अगर सर्विस लेना चाहें, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन हम लोग videos में दे देते हैं। बहुत शुक्रिया, दोबारा मुलाकात होगी कुछ नई वीडियो के साथ, कुछ नई मालूमात के साथ। खुदा हाफिज़।